सब I hope आप सब पहले की तरह बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, इस वीक हम लोग थर्टीएथ जैन 2023 से लेके फिफ्थ फेब 2023 तक का Current Affairs डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पहला Current Affairs है आपका शहीद दिवस। ये थर्टीएथ जैन को मनाया जाता है हर साल, क्योंकि इस दिन हमारे बापू राष्ट्र पिता महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी थी नाथूराम गोडसे ने। तो उसी के शोक में हम लोग हर साल शहीद दिवस मनाते हैं 30 जनवरी को। ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड, आपको कमेंट करके ये बताना है कि गांधी जी का जन्म का ईयर कौन सा है और कब उनकी हत्या हुई थी। चलिए हत्या वाला ईयर तो मैं बता दूं, 30 जनवरी 1948 को, लेकिन उनका बर्थ ईयर आप लोगों को कमेंट करके बताना है। चलिए सेकंड है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो सबा कोरोसी। कौन है? सबा कोरोसी। देखिए जनरली तो UP PCS या आर ओ आर ओ या किसी भी स्टेट पीएससी में यूएनजीए का प्रेसिडेंट पूछा नहीं जाता, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछा जा सकता है। लेकिन इस बार और ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि इनकी 3 डे की विज़िट थी इंडिया में। तो जो इंडिया विज़िट किया है कोई इतना बड़ा डिग्नेटरी, तो मतलब उसका नाम तो कम से कम एटलीस्ट इम्पोर्टेंट बन ही जाता है। नेक्स्ट फ्रेंड, बिना टाइम वेस्ट किए हुए जल्दी जल्दी करते हैं, क्योंकि हम आपके लिए बहुत मेहनत करके पूरा एनालिसिस करके पूरा छांट के हर जगह से क्रॉस एग्जामिन करके तब Current Affairs लाते हैं कि टू the point आप तक मिले, इधर उधर की फालतू चीज़ें ना रहें और एग्ज़ाम ओरिएंटेड हो, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जैसे 40-45 क्वेश्चन UP PCS या Other State पीएससी में क्वेश्चन आते हैं, तो उनमें से 95 टू 98% क्वेश्चंस हमारे ही उससे हों। देखिए 2-3% की तो कोई भी गारंटी नहीं ले सकता, वो दुनिया के कुछ भी पढ़ लीजिए। तो ये चीज़ है। मैक्सिमम कवरेज, राष्ट्रपति भवन में जो मुगल गार्डन है फ्रेंड, अब उसका नाम अमृत गार्डन कर दिया गया है। नोवाक जोकोविक, इनको तो आप जानते ही हैं, इन्होंने एक नया रिकॉर्ड फिर बना दिया। अब क्या बना दिया इन्होंने, जो ऑस्ट्रेलियन ओपन चल रहा था अभी हाल में, उसको 10वीं बार जीत लिया है इन्होंने।
अच्छा, तो इस वजह से ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आजकल तो ये भी पूछ लेता है कि किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो ये सर्बिया के हैं, जैसा कि आप सभी को पता होगा। फिर सबसे बड़ी बात ये है कि आजकल इससे एक स्टेप आगे जाके कमीशंस ये भी क्वेश्चन पूछे हैं किसको हरा के बना जीते हैं, ये दसवां बार ऑस्ट्रेलियन ओपन जीते हैं। तो सित्सिपास जो है, स्टीफेनोस सित्सिपास, और ये किस कंट्री के हैं? ये ग्रीस के हैं। ठीक है फ्रेंड, अब तक टोटल ये 22 मेंस ग्रैंड स्लैम्स सिंगल titles जीत चुके हैं, जो कि राफेल नडाल के बराबर है। उन्होंने भी इतने ही जीते हैं जितने उन्हें नोवाक जोकोविक ने जीते हैं। और राफेल नडाल कहाँ के? स्पेन के। ये ध्यान देना है, जिनको हराया उनका नाम है स्टीफेनोस सित्सिपास, ग्रीस के हैं। ठीक है फ्रेंड, उसके बाद देखिए एरीना सबालेंका, ये कौन है? बेलारूस की हैं। इन्होंने अपना पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन में, और किसको हरा के जीता है? वही हमने कहा नहीं, आजकल दोनों इंपॉर्टेंट रखते हैं। तो एलिना रिबा की रिबाकीना, ये कजाकिस्तान की। एलिना रिबाकीना नाम से लग रहा है कुछ उधर साइड का सेंट्रल एशियन, तो ये कजाकिस्तान की हैं। और जिनको हराया है और जो जीती हैं वो बेलारूस की हैं, एरिना सबालेंका। ठीक है फ्रेंड, इन्होंने अपना फर्स्ट ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है ऑस्ट्रेलियन ओपन में। ठीक है, अब देखिए उसके बाद पेट्र पवेल, ये कौन है? चेक रिपब्लिक एक कंट्री है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, उसके नए प्रेसिडेंट हैं। क्या नाम है? पेट्र पवेल, चेक रिपब्लिक के। समग्र शिक्षा अभियान ये यूपी गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। किस लिए लॉन्च किया है? जो अंडर प्रिविलेज्ड क्लास की जो लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं, उनको एम्पावर करने के लिए। ठीक है फ्रेंड, 2023 का men's F I H hockey world cup winner कौन सी कंट्री है? ये अभी आपने देखा था, इन बहुत हल्ला हुआ था, जर्मनी रही है। इंडिया में हुआ था, कहाँ हुआ था? उड़ीसा के राउरकेला में। ठीक है फ्रेंड, अब देखिए एटिकोपा टॉयज़, ये वुडन के बने होते हैं। किसके बने होते हैं? वुडन के बने होते हैं। और किस कंट्री के हैं? सॉरी, किस स्टेट के हैं? आंध्र प्रदेश के। इसको जीआई टैग दिया गया है। तो ये पूछा जाता है कि एटिकोपा टॉयज़ किस स्टेट के हैं, जैसे जीआई टैग दिया गया, वो आंध्र प्रदेश के हैं। ठीक है फ्रेंड, अब मैं इसे इरेज कर देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बिना देर किए नेक्स्ट आगे चलते हैं।
फ्रेंड देखिए एक बड़ा अचीवमेंट है, इंडिया का पहला green solar panel factory, factory क्या, green panel solar, green solar panel की फैक्ट्री पहली इंडिया की बनाई जा रही है। कहाँ पे? उत्तराखंड में बनाई जा रही है। और कौन बना रहा है, ये कंपनी भी आजकल पूछ लेता है कौन सी कंपनी इंपॉर्टेंट है, तो ल्यूमिनस बना रही है। ठीक है फ्रेंड, कहाँ? उत्तराखंड में Luminous first green solar panel factory India की। First ever India stack developer conference, stack developer की कॉन्फ्रेंस हुई है, स्टैक डेवलपर कॉन्फ्रेंस हुई है इंडिया की, पहली बार ऐसी हुई है, इंडिया में पहली बार हुई है। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। ज़्यादातर न्यू दिल्ली में होती है, लेकिन हमेशा नहीं। मैंने कहा नहीं, हाँ ये नहीं कि आप तुक्का मार रहे हैं, नहीं, दो तीन बार पढ़ने में वैसे ही याद हो जाएगा आपको। The poverty of political economy, how economics abandoned the poor. जो पॉलिटिक, पॉलिटिकल इकोनॉमी की जो पॉवर्टी है और किस तरह से इकोनॉमिक्स ने पुअर को एकदम छोड़ दिया है, तो ये लिखी है ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट हैं मेघनाथ देसाई, लेकिन ये बॉर्न जो है वो इंडिया में हुए थे, इसलिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो कोई इस तरह का डिग्निटरी जो किसी विदेश में रह के इतना बड़ा लेखक है और वो इंडियन ओरिजिन का है, तो वो हमारे लिए बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट बन जाता है। प्लस टॉपिक भी इकोनॉमिक्स का है तो और डबल इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है। ठीक है फ्रेंड, स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी की बात करेंगे, ये बोला जाता है रामानुजाचार्य जी की के स्टैच्यू को। कहाँ पे? तेलंगाना के हैदराबाद में मुचिंताल में। इसमें एक कुंभ चल रहा है, सामथ कुंभ, सॉरी ये स्पेलिंग गलत होगी, सामंत कुंभ, मतलब सब समान है ना, सब समान है, इक्वालिटी, इसलिए सामंत कुंभ, व्हाटएवर, मतलब प्रोनाउंसिएशन का थोड़ा इशू है, देख लीजिएगा। तो जो सामान से रिलेटेड, मतलब सामान इक्वलिटी से रिलेटेड जो कुंभ हो रहा है वो कहाँ हो रहा है? मुचिंताल हैदराबाद तेलंगाना में हो रहा है, जो कि स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी के लिए रामानुजाचार्य जी के स्टैच्यू को ही सिंबलाइज किया जाता है स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी से। साइंस ट्वेंटी, सब कुछ जो ट्वेंटी से जोड़ा जाए वो जी ट्वेंटी की एक पार्ट है, समझिए। साइंस ट्वेंटी कॉन्फ्रेंस हो रही है, जी ट्वेंटी का पार्ट है। कहाँ हो रही है? पुडुचेरी में। साउथ इंडियन साइंस में बहुत आगे वैसे भी होते हैं, ज़्यादातर देखेंगे इसरो के चेयरमैन आप देख लीजिए, हमेशा आपको आ, कोई ना कोई साउथ इंडियन ही मोस्ट प्रोबेबली मिलते हैं।
आप लोग कमेंट करके बताइए कि इस टाइम में प्रेजेंट में इसरो के कौन चेयरमैन है। तो, अ, पुडुचेरी में साइंस 20 कॉन्फ्रेंस हो रही, G twenty international financial architecture working group. अब फाइनेंस की बात हो गई, जी ट्वेंटी में फाइनेंशियल आर्किटेक्चर वर्किंग ग्रुप की जो समिट है वो कहाँ हो रही है, मीट कहाँ हो रही है, चंडीगढ़ में हो रही है। कहाँ हो रही है? पंजाब के चंडीगढ़ में हो रही है। पंजाब और हरियाणा दोनों की जो कैपिटल है चंडीगढ़, उसमें हो रही है, और चंडीगढ़ अपने आप में यूटी भी है। आंध्र प्रदेश अपनी नई कैपिटल बनाने के लिए डिक्लेयर कर चुका है, वहाँ के सीएम ने डिक्लेयर किया है विशाखापट्टनम। ठीक है फ्रेंड, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश की नई कैपिटल होगी। इकोनॉमिक सर्वे 2022-23, 2022-23 का जो इकोनॉमिक सर्वे है वो ये बताता है कि इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो एस्टिमेट की गई है 2024 के लिए, किसके लिए? 2024 के लिए 6.5% ग्रोथ। और कहा गया ये स्टिल 6.5% तो ग्रोथ रहेगी, प्रीवियस ईयर 7% थी, इस बार 6.5% प्रेडिक्ट की गई है और स्टिल ये रिमेन फास्टेस्ट ग्रोइंग रहेगी, फास्टेस्ट ग्रोइंग रहेगी। अब आप बखूबी जानते हैं कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह जी, जिनको लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर मिला है किस कंट्री के द्वारा, ये पूछा जाएगा, यूके के द्वारा मिला है। ठीक है फ्रेंड, इरेज कर दिया, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। Next friend, world wetland day most important day. अक्सर इसका डे पूछ लेता है, थीम पूछ लेता है, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन मोस्ट प्रोबेबली आउट होते हैं वन डे एग्जाम में और स्टेट पीएससी एग्जाम में। सेकेंड February तो वन डे एग्जाम पूछ लेते हैं कि डे बता दीजिए, और जो इस स्टेट पीएससी लेवल के जितने भी एग्ज़ाम है, बीपीएससी, यूपीपीएससी, आरओ आरओ या किसी भी टाइप का एग्ज़ाम ले लीजिए आप, हरियाणा पीएससी, वेस्ट बंगाल पीएससी, कहीं भी इसकी थीम पूछी जाएगी। तो it's time for wetland restoration, ये वक्त है वेटलैंड को रिस्टोर करने का, तो it's time for wetland restoration, ये याद आप दो तीन बार पढ़ेंगे आपको याद रहेगा। अच्छा देखिए, वर्ल्ड इस जब वेटलैंड की बात हुई तो कुछ इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट जो event till now till date अब तक हुई हैं इंडिया में, खासकर उसको लेके क्या-क्या इनिशिएटिव हमने लिए हैं, तो वो देख लेना ज़रूरी बन जाता है, चाहे वो प्रीवियस है एक साल डेढ़ साल पुराना ही Current Affairs क्यों ना हो, लेकिन वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो देखिए, वर्ल्ड वेटलैंड डे 2021 कब? 2021। ध्यान दीजिए अब क्या चल रहा है, 2023 चल रहा है, 22 नहीं 21, 2021, इसलिए ईयर इंपॉर्टेंट है। पूछ सकता है कि कब इंडिया ने डिक्लेयर किया था। इंडिया को अपना पहला स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशन मिल गया था, centre for wetland conservation and management, centre for wetland conservation and management, जिसको शॉर्ट में सी डब्ल्यू सी एम बोलेंगे। कहाँ एस्टेब्लिश किया जा रहा है? चेन्नई, चेन्नई, कहाँ? चेन्नई। ध्यान दीजिएगा कहाँ पे इंडिया ने 2021 में? चेन्नई में। टोटल इंडिया में कितने अब तक रामसार साइट्स हो चुकी हैं? 75 हो चुकी हैं। कितनी? 75। जनवरी 2023 के रिकॉर्ड के हिसाब से 75 हो चुकी हैं। मैक्सिमम किस स्टेट में? तमिलनाडु में 14। मैक्सिमम रामसार साइट्स किस स्टेट में? तमिलनाडु में। कितनी? 14। दोनों ये इंपॉर्टेंट बन जाता है, स्टेट भी और नंबर भी। और सेकंड पे अपना यूपी। अब सोचिए यूपी पीएससी के लिए दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अदर स्टेट तो भले नहीं पूछेगा यूपी के सेकंड पे कौन है, उसके लिए फर्स्ट ही इंपॉर्टेंट ज़्यादा रखेगा, लेकिन यूपी स्टेट के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि फर्स्ट पे कौन है ये तो ठीक है, लेकिन सेकंड पे कौन है तो यूपी है। और कितनी रामसार साइट्स हैं यूपी में? 10। कितनी? 10। इनके नाम आप लोग कमेंट कर के बताइए, नहीं तो अलग से तो मैं पढ़ाऊँगा ही पूरे एनवायरनमेंट में। और बहुत जल्दी आप लोगों के लिए एक सरप्राइज़ प्लान कर रहा हूँ, पूरी सीरीज़ लेके आऊँगा, अभी नहीं बताऊँगा, जिस दिन वीडियो लॉन्च होगी उस दिन बताऊँगा। आप लोग बस फॉलो करते रहिए, स्टिक रहिए मेरे यूट्यूब चैनल से, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, देखते जाइए। इस बार का जो UP PSC होगा, अदर पीएससी, जितने भी हिंदी बेल्ट के पीएससी हैं, स्पेशली एमपी पीएससी, जेपीएससी, बीपीएससी, हरियाणा पीएससी, जो भी होंगे, आप मेरे वीडियोस को उठा के देख लीजिएगा, Current Affairs और अदर क्वेश्चन, एक भी चीज़ फालतू नहीं, बिना टाइम वेस्ट किए, to the point relevant, come time में रिवाइज किया जा सके मल्टीपल टाइम्स, इस तरह की वीडियो देने की मेरी अप्रोच है। तो चलिए बिना टाइम, सॉरी ज़्यादा टाइम नहीं इसमें वेस्ट करना है। हम्म, मिस्टी क्या है? देखिए, mangrove initiative for shoreline habitat and tangible incomes, ये आ, मिस्टी लेके आया है। ये कब आया? जब इंडिया ने ज्वाइन कर लिया मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट, इसको ज्वाइन कर लिया। सी ओ पी ट्वेंटी सेवन, वन दरोगा का भी सिलेबस आया है दो तीन दिन पहले, आप उठा के देखिएगा, उसमें conference of party C O P twenty seven का specially as a topic mention किया गया है। अब आप सोच लीजिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। ये करंट के लिए भी इम्पोर्टेंट है, किसी भी एग्ज़ाम के, और वन दरोगा जैसे एग्ज़ाम में तो जैसे एक आउट ही हो गया क्वेश्चन, क्योंकि भैया मिस्टी क्या है, इस पे क्वेश्चन पूरी प्रोबेबिलिटी है बनने की।
और C O P twenty seventh conference of party C O P twenty seven में इंडिया ने क्या ज्वाइन किया है? मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट। और इसी टाइम में लॉन्च हुआ था एक इनिशिएटिव, क्या था? मिस्टी। क्या बोला था? MISTI, mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. तो क्या था? C O P U N F C C जानते हैं, United Nations framework convention on climate change पे जो होता है, ये कहाँ हुआ था? इजिप्ट में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? इजिप्ट में। Twenty seventh C O P U N F C C की कहाँ हुई थी फ्रेंड? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है, इजिप्ट में हुई थी। क्या इनिशिएटिव लॉन्च किया था? मिस्टी लॉन्च किया था। और इंडी सॉरी मिस्टी तो इंडिया ने लॉन्च किया। और ये कब लॉन्च किया? जब इंडिया ने मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट को ज्वाइन कर लिया था ट्वेंटी सेवन सी ओ पी में। और कब ज्वाइन किया? अभी हाल में दो महीने पहले, नवंबर, दो महीने सॉरी कह रहे हैं, चार महीने पहले, नवंबर 2022 में। तो इसीलिए इस साल 2023-24 में के लिए हमारे बजट में भी अमाउंट, सिग्निफिकेंट अमाउंट, एक अमाउंट इसके लिए मैंग्रोव प्लांटेशन के लिए एलोकेट किया गया है। अभी तक स्पेसिफिकली मैंग्रोव के लिए नहीं किया जाता था, लेकिन इस बार किया गया है क्योंकि हमने साइन कर लिया एग्रीमेंट, ज्वाइन कर लिया इंडिया ने मैंग्रोव अलायंस को 27 सीओपी में। मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ आपको याद हो जाए, रट जाए, ये ना कहें यार ये बार बार क्यों रिपीट कर रहे हैं। बार बार का रीज़न है भाई, एक बार पढ़ के निकल जाएंगे आपको कैसे याद रहेगा। मिस्टी किससे लिंक है, क्या है, क्या प्रोविजन है, अब तो याद ही हो जाएगा, इतने बार रट दिया मैंने। मिस्टी क्या है, मिस्टी किससे लिंक्ड है, मैंग्रोव से है, किस सीओपी में आया, इंडिया ने ज्वाइन किया, किस ईयर में ज्वाइन किया, क्या बजट एलोकेशन हुआ है, कहाँ हुई थी, इजिप्ट में हुई थी, सब याद हो गया। समझ लीजिए वन होगा। और बाकी जितने स्टेट पीएससी हैं सबके लिए Most Important Current Affairs है, ये समझ लीजिए आप, इसलिए इस पर इतना एम्फेसाइज किया। अब देखिए त्रिशक्ति प्रहार एक एक्सरसाइज है, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस और central armed police force CAPF, IAF और सीएपीएफ, इन दोनों ने मिलके ज्वाइंट ट्रेनिंग कंडक्ट की है, ट्रेनिंग एक्सरसाइज की है। क्या? त्रिशक्ति प्रहार, आईएएफ और सीएपीएफ, आईएएफ और सीएपीएफ की त्रिशक्ति प्रहार, ठीक है। प्रचंड क्या है? प्रचंड इंडिया का सबसे ट्रेमेंडस, सबसे भयानक, सबसे ज़बरदस्त फर्स्ट एवर इंडिजिनसली, भाई नाम ही सजेस्ट कर रहा है इंडिजिनसली होगा, और फर्स्ट एवर है इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है इंडिया का मोस्ट इवेंट।
एल सी एच है light combat helicopter, Prachand light combat helicopter, ठीक है फ्रेंड, इंडिया का most India first ever indigenously, ठीक है। वर्ल्ड कैंसर डे 2023 कब मनाया गया? फोर्थ फरवरी। हर साल फोर्थ फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। इसकी थीम क्या है इस बार 2023 की? क्लोज the gap, gap को कम करना है। अभी गैप बहुत बढ़ा हुआ है, तो जो मतलब गैप समझ रहे हैं किसका गैप को कम करने को ये कह रहा होगा, या तो अवेयरनेस को इस तरह से समझ लीजिए, लोगों में अवेयरनेस किससे कैंसर ज़्यादा फैल रहा है, या कैंसर होने के बाद गैप इतना ज़्यादा है कि रिकवर कम लोग हो पाते हैं, बहुत कम लोग, तो उस गैप को कम करना है कि जैसे कैंसर हुआ उससे रिकवरी ज़्यादा हो, तो एक गैप कम हो गया। तो समझ इस तरह से याद कर लीजिएगा। देखिए बनाना पड़ता है चीज़ों को समझने के लिए, पूरी हिस्ट्री तो आप हर चीज़ की नहीं पढ़ेंगे पूरी डिटेल, ऐसे तो स्मार्ट वे में प्रिपरेशन यही होती है, अपने लॉजिक से बनाइए, एग्जाम में क्वेश्चन आए रिकॉल कर सकें चार स्टेटमेंट में, क्लोज the gap था इस तरह, अच्छा हाँ गैप कम करना है, रिकवरी का कैंसर पेशेंट ज़्यादा हो रहे हैं तो रिकवर भी ज़्यादा कर रहे हैं, इसलिए इस गैप, अभी गैप ज़्यादा है, रिकवर कम होते हैं, पेशेंट ज़्यादा होते हैं, तो उस गैप को कम करने के लिए बोल रहे हैं, या अवेयरनेस कम है किन चीज़ों से लोगों को कैंसर हो रहा है, तो इस तरह से कुछ भी बना के याद कीजिए, फंडा क्लियर कीजिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की सेवेंटी थर्ड एनिवर्सरी हुई है इस बार, ठीक है, तो उसमें जो है सेवन, हाँ सेवेंटी थर्ड, ठीक है, 1950 में मैंने तो लेक्चर था the role of judiciary in a changing world, बहुत अच्छा लेक्चर रखा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कि आज की बदलती दुनिया में जुडिशरी का क्या रोल है। भाई दुनिया बदल रही, टेक्नोलॉजी बढ़ रही, हर चीज़ बढ़ रही है और केसेस बढ़ते जा रहे हैं, पेंडिंग हो रहे हैं, तो मतलब चेंजिंग वर्ल्ड में कैसे जुडिशरी का रोल होना चाहिए कि मतलब इफेक्टिवली काम कर सके। तो उस पर जो लेक्चर दिया था वो इंडिया के नहीं, अ, मतलब इंडिया के ने तो दिया वो, मगर मेन जो था सिंगापुर के जो चीफ जस्टिस थे मिस्टर सुंदरेश मेनन, सुंदरेश मेनन जी ने लेक्चर दिया था सिंगापुर के। ये इंपॉर्टेंट इसलिए इनका नाम हो जाता है, मैं रिपीटेडली बोल रहा हूँ, क्योंकि एक तो इंडियन नेम है, जाहिर सी बात है ये इनके, इनके एंसेस्टर्स इंडिया से बिलोंग, ये तो सिंगापुर के ही हैं, ये तो क्लियर है, मैंने चेक किया, लेकिन इनके एंसेस्टर्स इंडियन थे और एक इंडियन किसी सिंगापुर जैसी डेवलप्ड कंट्री में चीफ जस्टिस है तो वो इम्पोर्टेंट बन जाते हैं। सुंदरेश मेनन उनका नाम, और वो भी इंडिया में आके इंडिया की जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जो सेवेंटी थर्ड एनिवर्सरी थी उस पर उन्होंने लेक्चर दिया the role of judiciary in a changing world पे। सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला कहाँ होता है? हरियाणा फरीदाबाद में, फरीदाबाद के हरियाणा के फरीदाबाद में सूरजकुंड मेला। फ्रेंड बिना लेट किए आप स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। लीजिए ग्लोबल एनर्जी मीट, शायद मैं पहले के वीडियोस में ही बना चुका हूँ लेकिन मुझे डाउट था तो मैंने इसको फिर से शामिल किया। बेंगलुरु इंडिया में हो रही, कोई चीज़ इंडिया में होती है ना तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, अगर रिपीट में भी आ जाए तो कोई इशू नहीं। एक तो ऊर्जा का सम्मेलन है, है? पूरे वैश्विक ऊर्जा सम्मेलन एक तरह से ग्लोबल एनर्जी मीट है, वो भी इंडिया के बेंगलुरु में हो रही। तो सिटी और कंट्री दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। याया सो, ये लद्दाख की पहली बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है। देखिए नाम से तो आप सज, आपको अगर पूछा जाएगा कौन सा नाम है तो नाम से तो आप रिकॉल कर लेंगे कि लद्दाख का है, लेकिन ये है क्या? फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2022। फ्रेंड मैं अपने हिसाब से बेस्ट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ। अब बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी ये नहीं था, लेकिन मैंने कहा कि ये भी मेंशन कर दो क्योंकि बहुत रिपीटेडली स्टेट पीएससी में इसका ईयर पूछा गया, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट कब आया, 2002 में आया है। और मैच द फॉलोइंग दे देता है, चार, इसके एक्ट दे देता है फॉरेस्ट से रिलेटेड और एनवायरनमेंट से रिलेटेड, और कहता है मैच द फॉलोइंग लगाइए। तो इससे आपके एक स्टैटिक क्वेश्चन भी प्रिपेयर हो जाए, इसलिए मैंने इसको मेंशन किया। याया सो लद्दाख की पहली बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है। समोआ क्या है? समोआ पहली पैसिफिक कंट्री बन गई है, छोटी सी कंट्री आप देखेंगे। ये क्या है? ट्वेंटी सेवेंथ अगली आने वाली चोगम, चोगम हमने फुल फॉर्म भी लिख देते हैं क्योंकि बहुत सारे बेचारे नए बच्चे हैं जिनको नहीं समझ में आता, तो उनके लिए ज़रूरी है ये। तो जो Commonwealth heads, head, heads of government meeting जो है वो 2024 में जो होगी, 2024 में कॉमनवेल्थ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की जो मीटिंग है उसका कौन सा संस्करण, ट्वेंटी सेवेंथ, और उसमें पहली बार कोई पैसिफिक कंट्री होस्ट करने जा रही है। आज तक किसी पैसिफिक कंट्री ने होस्ट नहीं किया, तो वो समोआ है, इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाती है। चार पैसिफिक कंट्री दे दिए और बोल लेंगे कौन हेड कर रहा है, ठीक है। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022 में जो है एक सौ तिरपन, कई बार ये भी पूछ लेता है इतनी कंट्रीज हैं, तो ध्यान रख लो, बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज नहीं करना, लेकिन देखोगे ही चार बार तो याद हो जाएगा। वन सिक्स थ्री, एक सौ तिरसठ कंट्रीज ग्लोबल पीस इंडेक्स में कौन जारी करता है? सिडनी जानते हो ऑस्ट्रेलिया की, तो वहाँ का एक institute of economics and peace. देखो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स पीस से लिंक्ड होता है। अगर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होगी, वेल्थ होगी नेशन में, तो पीस तो होगा। अफ्रीकन कंट्रीज़ में इकोनॉमिक्स ही गड़बड़ है, तभी तो देखिए वो डिस्टर्ब रहते हैं वहाँ पे बहुत, मतलब ऐसे याद कर लीजिए। अब डिस्टर्ब तो मिडिल ईस्ट भी रहता है, वहाँ तो इकोनॉमिक्स इतनी, वहाँ पेट्रो इकोनॉमिक्स है तो वहाँ अलग ही इशू चलता रहता है। लेकिन अफ्रीका में तो आपको पता ही है कुछ कंट्री ऐसी हैं कि मतलब खाने को मतलब कई बेचारे बहुत चैलेंजेस हैं। तो इकोनॉमिक्स एंड पीस, तो जहाँ मतलब, अगर इकोनॉमिक्स अच्छी है, वेल्थ है और वेल्दी नेशन है, तो वहाँ पीस, इससे लिंक करके कि आईईपी क्यों जारी करता है। जैसे आदमी कहेगा global peace index economics and peace, तो इस तरह से लिंक कीजिए। कौन जारी करता है ये इंपॉर्टेंट है, जल्दी नहीं पूछा जाता है, जनरली यही पूछा जाता है कि पहली रैंक कौन है, आइसलैंड की है। देखो ठंडा प्रदेश एकदम ठंडा ही रहता है, जो ठंडे होंगे वो लड़ाई झगड़े वगड़े नहीं होते उनसे, समझ रहे हैं। गर्म वालों को ज़्यादा वो रहती है लड़ाई झगड़े करने की, वो गर्मी में एक तो गर्मी से परेशान रहते हैं, ठंडे लोग कूल रहते हैं अपना, कहते हैं ठीक है भैया। तो आइसलैंड एकदम बर्फीला नाम ही बता रहा है, तो एकदम ठंडा और पीसफुल। और इंडिया की क्या रैंक है, 135 आउट ऑफ 163 इंडिया की रैंक है 135। कितनी है ग्लोबल पीस इंडेक्स में? रट लीजिए इसको, मतलब पूछा ही जाता है यार, R O R O, U P P S C, B O, कोई एग्ज़ाम उठा लो यार, मतलब most important, most most most, कितने मोस्ट लगा दूं उतना भी कम है। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022 में भारत की रैंकिंग 135वीं है, 135, समझ रहे हो। तो ये चीज़ है। मेरो रुख, रुख मेरो संतति, ये क्या है, ये सिक्किम का बहुत प्यारा इनिशिएटिव है फ्रेंड। ये सिक्किम के सीएम भी मैंने लिख दिया, मैंने कहा यार कुछ स्टैटिक भी पता चलता रहे। तो प्रेम सिंह तमांग जी जो चीफ मिनिस्टर हैं सिक्किम के, प्रेम सिंह तमांग जी, उन्होंने एक इनिशिएटिव नया स्टार्ट किया है कि भैया मेरो रुख मेरो संतति, सिक्किम ने plant tree leave a legacy, मतलब एक अपनी लीगेसी छोड़ जाइए, मतलब ट्री को प्लांट करके। क्या कहना चाहते हैं इसको समझा देता हूँ, हमेशा याद रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे वन रो का एग्जाम ले लेना या कोई स्टेट पीएससी या कोई वनडे एग्जाम। ये तो हमें लग रहा है इतना इंपॉर्टेंट चीज़ है कि शायद यूपीएससी भी पूछ ले, क्योंकि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। इनका क्या है, सिक्किम ने ये कहा है कि हम 100 ट्री हर चाइल्ड जो स्टेट में बॉर्न होगा सबको एक तरह से ये प्लेज करना कि हर बॉर्न चाइल्ड के लिए 100 पेड़ लगाए जाएंगे। और एक जो पेरेंट्स, चिल्ड्रन और नेचर के बीच में एक कनेक्ट को स्ट्रेंथन करने का इनका आ, मतलब प्लान है कि मतलब इससे एक लगाव बढ़ेगा कि एक पेरेंट्स को बच्चे से और नेचर से भी, कि भाई बच्चा आया फैमिली में, न्यू बॉर्न बेबी आया, उसकी वजह से 100 पेड़ लगा रहे हैं, तो नेचर से भी उतना लगाव। अब जैसे जैसे बच्चा ग्रो होता जाएगा वैसे वैसे वो पेड़ ग्रो होता जाएगा। और ये कमेमोरेट करना हुआ कि जो न्यू अराइवल है अर्थ पे, जो न्यू बॉर्न बेबी है, वो मतलब वेलकमिंग है एक तरह से, मतलब हमने उसको welcome किया है, खुशी जताई है सौ पेड़ लगा के। और एनवायरनमेंट, अच्छा ये लिया क्या है, ग्रीन इनिशिएटिव के तहत लिया। कितना बेहतरीन, मुझे लग रहा है हर स्टेट को ये इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए, हर स्टेट को ये इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए। मतलब मेरी जोर है कि सिक्किम से हमें सीखना चाहिए, जबकि जो अपने आप में काफ़ी ग्रीन स्टेट है, जहाँ इतनी ज़रूर, मतलब इतनी कमी नहीं है, ज़रूरत तो हर किसी को है, लेकिन यूपी जैसे स्टेट या अदर सारे स्टेट को सीखने की ज़रूरत है कि मेरो रुख मेरो संस्कृति, plant tree leave a legacy, जो सिक्किम के सी, सी, चीफ मिनिस्टर प्रेम सिंह तमांग जी ने स्टार्ट किया, इसको स्टार्ट करना चाहिए। फ्रेंड बिना टाइम किया हुआ है, नेक्स्ट है, लास्ट है एर्नाकुलम, पहला डिस्ट्रिक्ट बन गया है जिसने दस हज़ार नए एमएसएमई रजिस्टर किए हैं। Friend innovation, technology, health, education, mostly चीज़ों में नंबर वन केरला पाया जाता है। अब इंडस्ट्रियल डेवलप करना है, उसमें भी पहला इसी का एक डिस्ट्रिक्ट बन गया एर्नाकुलम, पहला डिस्ट्रिक्ट है जो इसने रजिस्टर किए एक हज़ार एम एस एम ई। ठीक है फ्रेंड, इसको कर दिया इरेज, आप लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। और फ्रेंड इसी इनिशिएटिव के साथ आपको कैसा लग रहा है, I hope you all guys are enjoying the session. और याद रखिए जैसे ही यूपीपीएससी प्री आएगा, आर ओ आर ओ आएगा, कोई भी एग्ज़ाम आएगा, दरोगा आएगा, कोई भी आएगा, मेरा कंपाइलेशन वीडियो देखे बगैर जाइएगा नहीं, वरना पछताएंगे। पढ़ो कहीं से, सिलेक्शन होगा यहीं से। Current Affairs की गारंटी है, जितने एनालिसिस से बात यह है कि सब दे देते हैं, कूड़ा कुछ नहीं मिलेगा। जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वही मिलेगा, कुछ भी ना इधर ना उधर। आपका वक्त बचाना मेरा मकसद है, मेरा एम है कि आपका टाइम बचाना है। कम टाइम में लोग कहते हैं नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या पढ़ रहे हैं कि मैक्सिमम कवर हो जाए, बस सिलेक्शन ले लोगे। बस पैंतालीस क्वेश्चन आ रहे हैं ना डेढ़ सौ में से अगर Current Affairs के, तो यकीन मानो कि फोर्टी के राउंड इधर ही से है यार। चार पाँच का तो ऐसा है कि इसका चार गुना भी कूड़ा पढ़ के चले जाओगे, मतलब जो रेलेवेंट नहीं भी है उसको मैं बोल रहा हूँ कूड़ा, कूड़ा क्या कोई भी न्यूज़ कूड़ा नहीं होती, लेकिन ली मतलब सब कुछ भी पढ़ के चले जाओगे ना पूरे साल भी करें तो भी चार पांच क्वेश्चन ऐसे मिल जाएंगे जो आपको मतलब तुक्के में सही हो जाए तो हो जाए, नहीं तो पॉसिबल नहीं है उनका। तो वहीं स्मार्ट मेहनत करनी है ना आपको फ्रेंड। बाकी आप समझदार हैं, सब समझ गए होंगे। मिस नहीं करनी है C L C Cardinal Learning Classes की एक भी क्लास को। याद रखिएगा इस बार के एग्ज़ाम होने के बाद आपको वीडियो से प्रूफ दूंगा मैं कि कैसे मोस्टली क्वेश्चन हमारे ही वीडियो से आए। ठीक है फ्रेंड, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना कतई नहीं भूलना है। पहले ही वीडियो देखिए, खट से लाइक मारिए। सब्सक्राइब ना किया हो और वीडियो देख रहे हो तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, वरना आप अपना ही नुकसान कर रहे हैं। और शेयर तो इतना कीजिए कि जितना नहीं, ज्ञान जितना बांटोगे उतना बढ़ेगा।
ठीक है फ्रेंड, चलिए फिर इसी के साथ आ, मिलते हैं आपसे जल्दी ही। बाय।